Hi guys, welcome back to my channel. आज हम लोग Restaurant Style Chiken Korma बनाने वाले हैं। होप आप लोग को रेसिपी पसंद आएंगी। सो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सो हमें चाहिए एक kg मटन। इसे हमने धो लिया है तीन चार पानी से। एंड हमें चाहिए vinegar one tablespoon, one tablespoon lemon juice. हम इसका फर्स्ट मैरिनेशन करेंगे। हम चिकन में विनेगर और लेमन जूस को ऐड करेंगे। और उसे मिला लेंगे। इसे हम दस मिनट तक रखेंगे। दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका पानी फेंक देंगे। अब हम इसका सेकेंड मैरिनेशन स्टार्ट करते हैं, जिसमें हमें चाहिए chicken one K G, two tablespoon अदरक लहसुन पेस्ट, दही one cup, oil half cup and हमें कुछ ड्राई स्पाइसेस चाहिए। Dhaniya powder two tablespoon, garam masala one tablespoon, मिर्ची पाउडर टू टेबलस्पून, नमक two tablespoon, half tablespoon हल्दी, वन टेबल Korma masala. पहले हम मटन में दही ऐड करेंगे, अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करेंगे, धनिया पाउडर ऐड करेंगे, garam masala, Korma masala, मिर्ची पाउडर, नमक, हल्दी। अब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। मसाले चिकन पर अच्छी तरीके से कोट होना चाहिए। हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसे एक घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रखेंगे। देखिए हमारे मैरिनेशन को एक घंटा हो चुका है। अब हमें एक कढ़ाई लेनी है, उसमें ऑयल को गरम करना है। उसमें हमें चिकन ऐड करना है और गोल्डन ब्राउन होने तक उसे फ्राई करना है। उसे हम अलट पलट करके पकाएंगे कुछ चार से पाँच मिनट के लिए। देखिए हमारा चिकन हो चुका है। हमने अपने पूरे चिकन के पीसेस फ्राई कर लिए हैं। अब हम लोग ग्रेवी बनाएंगे। ये चिकन से जो मैरिनेट किया हुआ मसाला है वो बचा हुआ है। अब हमें एक कढ़ाई लेनी है, उसमें one to two tablespoon oil add करना है। ऑयल को हमें गर्म होने देना है। उसमें हमें वन टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करना है और उसे करीब एक से दो मिनट भून लेना है। अब हम इसमें कुछ ड्राई स्पाइस, garam masala one tablespoon, korma masala one tablespoon, dhaniya powder two tablespoon, one tablespoon हल्दी, मिर्ची पाउडर टू टेबलस्पून, नमक टू टेबलस्पून। हमारा मसाला भून चुका है। अब हम इसमें मैरिनेटेड किए हुए जो बचा हुआ मसाला था हम वो ऐड करेंगे।
जिसके, जिससे इसका कलर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आप देख सकते हैं वीडियो में। अब हम इसमें पाउडर मसाले ऐड कर देंगे। धनिया पाउडर, Korma masala, हल्दी, garam masala, मिर्ची पाउडर। हम इसमें 1 टेबलस्पून ही नमक ऐड करेंगे और मसालों को भी थोड़ा सा भून लेंगे। अभी मैं इसमें थोड़ा सा दही ऐड करेंगे और इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाएंगे। अब हम इसमें अपने फ्राई किए हुए चिकन की पीस ऐड करेंगे और इसे मिला लेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे, उसमें एक बॉयल आने देंगे। पानी में बॉयल आ चुका है। अब हम इसे एक सर्विंग बोल में सर्व कर लेंगे। देखिए हमारा टेस्टी चिकन Restaurant style में रेडी है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching our video.